नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं करिश्मा। राजधानी पटना से मधुबनी जिले का फर्जी DSP गिरफ्तार किया गया था। आपको बता दें कि वो गांधी मैदान के पास से गिरफ्तार किया गया था। उसकी झूठ की दुनिया बहुत ही बड़ी है। पुलिस उसकी जांच कर रही थी। जांच में बहुत कुछ खुलासा हुआ है। हालांकि वो अपने माँ-बाप को खुश करने के लिए DSP बना था। जब वो पुलिस के गिरफ्त में आया तो उसने बयान दिया कि वो माँ-बाप को खुश करना चाहता था, इसलिए वो फर्जी DSP बना। अब उसका पोल परत दर परत खुल रहा है। दरअसल गांव वालों से जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक विजय कुमार उस समय जानकारी गांव वालों की लगी कि वो DSP बन गया है जब वो सायरन बजाते हुए अपने गांव पहुंचता है। गांव वालों की तो होश उड़ जाती है, क्योंकि विजय पढ़ने लिखने में तेज नहीं था और उसके जो परिवार थे वो असामाजिक तत्व लगते थे। गांव वालों ने उनके बारे में बताया। परिवार का जो रहन सहन हाल डाल था वो भी गांव वालों को रास नहीं आती थी। एक दिन जब विजय अचानक सायरन बजाते हुए अपने गांव में पहुंचा तो गांव वालों के होश उड़ गई। तब उन लोगों को पता चला कि उनके गांव का एक बेटा DSP बन गया है, लेकिन उन्हें क्या पता था कि ये DSP नहीं बल्कि फर्जी DSP बन पटना में घूम रहा है। लेकिन पुलिस ने अब उसे गिरफ्तार कर लिया है। पटना से गिरफ्तार मधुबनी के फर्जी DSP विजय कुमार के झूठ की दुनिया बड़ी है। विजय कुमार देर रात पुलिस सायरन बजाते हुए अपने गांव जरौली पहुंचा था ताकि पूरे गांव वालों को पता चल सके कि वो DSP बन गया है। इतना ही नहीं, घर वालों ने DSP बनने की खुशी में विजय कुमार भारती का भव्य स्वागत भी किया था। मधुबनी के अंधरामठ थाना क्षेत्र के जरौली गांव के निवासी बिंदेश्वर मंडल के बेटे विजय मंडल की झूठ की पोल उनके गांव वालों ने ही खोल दी। ग्रामीणों का कहना है कि पूरा परिवार असामाजिक प्रवृत्ति का है। विजय बचपन से पढ़ाई में बहुत कमजोर था। पटना से फर्जी DSP विजय की गिरफ्तारी के बाद आला अधिकारी ने गहन पूछताछ के बाद कई अहम राज खुले हैं। विजय कुमार भारती के DSP बनने की जानकारी गांव वालों को जनवरी 2021 में हुई, जब वो रात में पुलिस सायरन बजाते अपने गांव जरौली पहुंचा। इसके बाद घर वालों ने DSP बनने की खुशी में विजय कुमार भारती का भव्य स्वागत भी किया। वहीं ग्रामीणों ने कहा कि हम लोगों को विश्वास नहीं हुआ कि विजय DSP बन गया है, क्योंकि विजय पढ़ाई में बहुत कमजोर था।
वो मैट्रिक की परीक्षा में एक बार पास नहीं कर पाया था। ग्रामीणों ने बताया कि बीजे का परिवार हमेशा से विवादों में रहा है। बीजे के पिता बिंदेश्वर मंडल पीजी कर स्कूल में शिक्षक थे। वो जमीन विवाद में एक शख्स के मर्डर केस में आरोपी हैं और बीते तीन महीने से वो जेल में है। गांव में बीजे के घर दादा बुआ रहते हैं। बीजे के दादा ने बताया कि बीजे निर्दोष है, उसे फंसाया जा रहा है। ग्रामीणों ने बताया कि विजय कुछ साल पहले दिल्ली में रहता था, तभी मालूम हुआ कि वह बैंक के बड़े पद पर है। इसके बाद उसकी शादी तय की गई, लेकिन समय रहते लड़की वालों ने विजय के बारे में सब कुछ पता लगा लिया था और शादी भी टूट गई। अब DSP बनने की खबर जब गांव वालों को लगी तो वो भी अचंभित हो गए, लेकिन एक दिन विजय अचानक गांव में सायरन बजाते हुए पहुंचता, तब भी लोगों को यह विश्वास नहीं हुआ कि विजय DSP बन गया है। उनका परिवार हमेशा से विवादों से जुड़ा हुआ है और जो उनके पिता है वो मर्डर केस में अभी जेल में है। जो गांव वाले हैं वो विजय को कह रहे हैं कि वो फर्जी DSP ही होगा, लेकिन उनके दादा और उनके परिवार के लोग मानने को तैयार नहीं है। हालांकि पुलिस के गिरफ्त में है, पुलिस उससे पूछताछ कर रही है। और भी अधिक अपडेट के लिए आप बने रहें Live Bihar के साथ। धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्द ही सब्सक्राइब कर ले और Facebook पर लाइक करना ना भूलें।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।